नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का Tiwari Agriculture Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। प्यारे बच्चों, मैं स्वयं Tiwari sir, director of Tiwari Agriculture Academy, Kakadeo Kanpur. प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही है कि इस वर्ष Tiwari Agriculture Academy Uttar Pradesh का नंबर वन संस्थान बन चुका है, क्योंकि बहुत सारे सिलेक्शन जो है हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश के चारों कृषि विश्वविद्यालयों में बहुत सारे बच्चों का चयन हो चुका है। सारे विद्यार्थी जो है अपना दाखिला ले रहे हैं और उसी श्रेणी में जो सफलता की स्टोरी चल रही है। आज आप लोगों ने शिवम सिंह की स्टोरी आप लोगों ने सुना, किस तरीके से उन्हों उन्होंने कोचिंग संस्थान से जुड़े और उनको सफलता मिली। और आप सभी जो है बहुत दिन से, जब से upcatet का स्टार्टिंग काउंसलिंग प्रक्रिया चल रही है, तब से आप लोगों ने VIKAS VERMA, ये हमारे बगल में VIKAS VERMA है, आज हम लोग इस वीडियो में VIKAS VERMA के सक्सेस की स्टोरी को अच्छे तरीके से समझेंगे। ठीक है, यहाँ पर VIKAS VERMA बताएंगे किस तरीके से ये कानपुर आए, कानपुर में विभिन्न कोचिंग संस्थानों को भ्रमण किया और उसमें से इनको जो है Tiwari Agriculture Academy सबसे बेस्ट संस्थान लगा और इन्होंने आकर के यहाँ पर अपनी पढ़ाई को जो है कंटिन्यू किया। क्या इन्होंने पॉजिटिव पाया, हमारी बातों से क्या इनको समझ में आया, ठीक है, इन्होंने डेमो क्लास भी लिया। डेमो क्लास के बाद जो है डिसाइड किया कि कानपुर में नंबर वन कोचिंग संस्थान Tiwari Agriculture Academy है। तो प्यारे बच्चों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं चाहूँगा कि आप लोग भी, अगर आपकी रैंक ज़्यादा आ गई है, किसी कारणवश आपका दाखिला नहीं हो पा रहा है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप सभी जानते हैं पिछले छः महीने से Tiwari Agriculture Academy जो है उत्तर प्रदेश के सभी बच्चों को, चाहे वो एजी वर्ग के छात्र हों, चाहे मैथ ग्रुप के छात्र हों, चाहे बायो ग्रुप के छात्र हों, सभी विद्यार्थियों को प्रॉपर जो है क्लासेस छः से सात घंटे रेगुलर क्लास जो है प्रदान किया है। तो बच्चों, उसी का ये नतीजा है जो ये रिजल्ट दिख रहा है आप लोगों को। टेलीग्राम चैनल पर बहुत सारे रिजल्ट दिख रहे होंगे, अच्छी अच्छी रैंकें दिख रही होंगी, ठीक है। मतलब कंबाइंड यूजी रैंक 500 के अंदर कम से कम 15 से 20 रैंक के जो आपको दिख रही टेलीग्राम चैनल पर, वो बच्चों सिर्फ और सिर्फ कोरोना काल के समय जो विद्यार्थी हमारे डिजिटल क्लासरूम से जुड़े रहे, ठीक है, हम लोगों ने मेहनत किया, उसी मेहनत का रिजल्ट है। VIKAS VERMA पूरे उत्तर प्रदेश में तो पूरी तरीके से चर्चा में है, ठीक है, और इन्होंने एक वर्ष की तैयारी यहाँ पर की है, एक साल की कोचिंग की है, और इनसे हम जानेंगे कि कैसे जो है इनको पता चला Tiwari Agriculture Academy के बारे में, कैसे ये संस्थान में जो है ये संकल्प ले लिए कि हमें यहीं पढ़ना है, और शुरू से लेकर के अंत तक, ठीक है, ये यहाँ पर जुड़े रहे हमसे। और काउंसलिंग की प्रक्रिया आप लोग देख रहे हो, VIKAS VERMA की रैंक जो है ज़्यादा थी 2046, ठीक है, और ये मैथमेटिक्स ग्रुप से हैं। मैथमेटिक्स के बच्चे बहुत कम सेलेक्ट होते हैं, फिर भी हमने पूरी कोशिश की है कि इनको सेलेक्ट कराने का, ठीक है। इसी तरीके से बहुत सारे बच्चे जो हमारे एग्रीकल्चर के हैं उनका जो है आउट ऑफ सिलेबस आ गया था, फिर भी मैं पूरा प्रयास कर रहा हूं कि जिन बच्चों की रैंक जो है ढाई से तीन हजार तक की है तो उन लोगों को कहीं ना कहीं दाखिला मिल जाए। पूरा प्रयास मैं कर रहा हूं, प्रॉपर सिस्टम बता रहा हूं कैसे चॉइस फिल करना है, कैसे काउंसलिंग आपको करानी है, ठीक है, वो सारी चीज जो हमारा संस्थान कर रहा है। और सारे बच्चे इस बात से परिचित भी हो गए हैं कि Tiwari Agriculture Academy उनके साथ है, ठीक है। तो आइए हम VIKAS VERMA से बात करते हैं। आप, आपका जो है परिचय VIKAS VERMA से कराते हैं कि VIKAS VERMA कहाँ से बिलोंग करते हैं, कैसे यहाँ पर कानपुर पहुंचे, ठीक है, और संस्थान में उनको पॉजिटिव और निगेटिव क्या दिखा, वो सारी चीज VIKAS VERMA अपने मुंह से आराम से बताएंगे, ठीक है। VIKAS VERMA, आप जो है अपने मित्रों को, अपने साथियों को, ठीक है, मोटिवेट करिए, जिससे आने वाले 2021 के एग्जाम में जो भी विद्यार्थी बैठे तो कैसे उनको पढ़ना है, ठीक है, क्या पढ़ना है, वो सारी चीजें एक्सप्लेन करोगे वन बाय वन। सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन देंगे, आपकी रैंक कितनी आई है, आपका ग्रुप क्या है, ठीक है, संस्थान का चुनाव आपने क्यों किया, कैसे किया, वो सारी चीजें, और इस कोरोना काल में संस्थान ने आपकी क्या मदद की, ये जरूर आप व्याख्या करिएगा, ठीक है। आपके सामने बहुत सारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म से बहुत सारे आपके मित्रगण जो है देख रहे हैं, जो 2021 का एग्जाम देने वाले हैं, चाहे वो मैथ ग्रुप के हों, चाहे बायो ग्रुप के हों, चाहे एग्रीकल्चर के छात्र हों, ठीक है, उन सभी विद्यार्थियों को वन बाय वन एक एक चीज आप एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है बच्चों। तो आप सभी लोग VIKAS VERMA की बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, इससे आपको एक नई ऊर्जा मिलेगी, नया मोटिवेशन मिलेगा, जिससे आगामी 2021 का एग्जाम आप क्रैक करके, ठीक है, उत्तर प्रदेश के चारों कृषि विश्वविद्यालय में दाखिला प्राप्त कर पाओ, या BHU में सेलेक्ट होकर के BHU में एडमिशन लो, या ICAR के थ्रू जो है आपका सिलेक्शन हो, इंडिया के किसी भी जो है अच्छे विश्वविद्यालय में आप प्रवेश ले पाओ। और जो बिहार के बच्चे हैं उनके लिए स्पेशल बैच चलाया जाएगा, उनको चिंता करने की जरूरत नहीं है। Tiwari Agriculture Academy पूर्णतः समर्पित है बिहार के बच्चों के लिए, ठीक है। तो बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आप सभी का, ठीक है, आप सभी हमारी बात को सुन रहे हैं और ये लाइव इंटरव्यू चल रहा है VIKAS VERMA का। आइए जानते हैं VIKAS VERMA से उनके सक्सेस की स्टोरी।
नमस्कार दोस्तों, मैं VIKAS VERMA Form AMBEDKAR NAGAR। मैं <clears throat> हम मैं पीसीएम ग्रुप से हूँ और गांव से ही मतलब पढ़ाई किया हूँ। तो हमें तो हम लोग का पीसीएम ग्रुप है, तो जैसे होता है कि हम लोग को तो बीएससी एजी के बारे में पहले कुछ पता नहीं होता है।
सबसे पहले आप upcatet में अपनी रैंक बताएं, आपका ग्रुप क्या है, आपकी मैथ ग्रुप में कितनी रैंक रही।
मेरा पीसीएम ग्रुप है और मेरा जो यूजी कंबाइन रैंक होता है वह है दो हज़ार छियालीस। और मेरा जो मैथ ग्रुप रैंक है ऑल यूपी में बानवे रैंक है। तो इसके पीछे मतलब काफ़ी मेहनत की है सर ने हमारे हमारे साथ और इस कोचिंग संस्थान ने। हम जब पहली बार कानपुर आए तो हमें तो पहले यहाँ कानपुर में कुछ पता नहीं था, जैसे अजीब सा कुछ लग रहा था, मतलब अजनबी सर। तो जब आए तो हम पहले पहले यहाँ जब कानपुर में आए तो हमने जब आए तो यहाँ पे जो बहुत लोग आपको मिलेंगे जो आपको मतलब पथ भ्रमित कर देंगे। जैसे आप अगर पूछेंगे कोई चीज़ तो आपको दूसरे कोचिंग ले जाके मतलब बैठा देंगे, कहेंगे क्लास यहाँ देख लो।
ऐसे लोग कहाँ पर मिले आपको? आप जब स्टेशन से उतरे वहाँ पर?
हमको नौ नंबर क्रॉसिंग में, जैसे अधिकतम मतलब नौ नंबर क्रॉसिंग गीता नगर क्रॉसिंग।
बच्चों नौ नंबर क्रॉसिंग पर जो है बहुत सारे जो है दलाल घूम रहे होते हैं। वो चूंकि यहाँ Tiwari Agriculture Academy में बच्चों की फीस कम कर दी जाती है, लेकिन दलालों को कोई भी दलाली नहीं दी जाती है, इसलिए वो विद्यार्थियों को वहां भटकाने का काम करते हैं। जैसे ही आप टेम्पू से उतरेंगे ना, तुरंत वहां पर जो है कोचिंग के लिए पूछेंगे और कहेंगे इस संस्थान में चलिए। हो सकता है वो Tiwari Agriculture Academy के बारे में मना करें। वो क्यों मना कर रहे हैं आप खुद समझ रहे हैं, क्योंकि संस्थान दलालों को एक भी पैसा नहीं देता। जो भी हम करते हैं सिर्फ अपने बच्चों के लिए करते हैं, बच्चों की फीस कम कर देते हैं, ठीक है। तो वही कुछ ऐसा हुआ जब VIKAS VERMA यहाँ पर कानपुर में आए, नौ नंबर क्रॉसिंग पर आए, ठीक है, तो वहां पर बहुत सारे लोग इनको भड़काने के लिए, तो कई जगह हमारे पास पहुंच ही नहीं पाए, कई जगह ये एक हफ्ते तक डेमो लेते रहे। सबसे लास्ट में इनके मन में आया कि Tiwari SIR के यहाँ भी देख लेना चाहिए, फिर यहाँ पर हमारे यहाँ डेमो लिए तो कैसा इनको लगा वो आप समझिए।
हाँ, तो जब मैं <clears throat> जब मैं कोचिंग में आया अपने, मतलब पहले तो पता नहीं था, पहले दूसरे कोचिंग ले जा करके हमको सब मतलब एक क्लास डेमो क्लास दिया गया। तो हमने सोचा कि मतलब हमें तो कोचिंग का नाम, क्योंकि हमने पहले गूगल पे चेक कर लिया था, क्योंकि सर का जो मतलब है गूगल और यूट्यूब आप कहीं भी देखेंगे तो Tiwari Agriculture Academy पूरे कानपुर में फेमस, पूरे यूपी में फेमस सबसे ज़्यादा।
गूगल पे रिव्यूज, नंबर ऑफ रिव्यूज सबसे ज़्यादा है, रेटिंग भी सबसे ज़्यादा है, और जस्ट डायल पर भी आप देखेंगे तो वहाँ पर पहली पोजीशन है। जब आप, आप सर्च करेंगे agriculture coaching in Kanpur on just dial, just dial पर जब आप सर्च करेंगे तो फर्स्ट पोजीशन आपको Tiwari Agriculture Academy, और जो रेटिंग है, जो रिव्यूज है, वो सबसे ज़्यादा मिलेंगे आपको, ठीक है। अच्छा, सबसे खास बात यह है कि math group, bio group, agriculture group की तीनों प्रकार के बच्चों की क्लासेस यहाँ पर अलग-अलग होती हैं। हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम सबको पढ़ाया जाता है। और बाकी संस्थान में क्या होता है कि एडमिशन यहाँ पर लेते हैं, भेजते कहीं और हैं, ठीक है, वो कहीं पर अलग-अलग बैच नहीं है, ठीक है, सिर्फ upcatet ही पढ़ाते हैं, ना तो BHU की तैयारी कराएंगे, ना तो ICAR की कराएंगे, ना तो VCC की कराएंगे, सबको एक ही में बैठा देंगे। लेकिन यहाँ पर सबको math group, AG group, bio group सबको अलग-अलग पढ़ाया जाता है। यही कुछ इनको डिफरेंस लगा होगा, तभी इन्होंने हमारे संस्थान में एडमिशन लिया होगा।
जैसा कि सर बता रहे हैं कि यहाँ पे जितनी भी कोचिंगें हैं किसी में पीसीएम ग्रुप चलता ही नहीं, पीसीएम एफपीसीबी ग्रुप upcatet और BHU ICAR का बैच अलग चलता ही नहीं है। बच्चों को मतलब ले जाएंगे, बताएंगे कि मतलब बी एच यू की तैयारी करवा रहे हैं और फिर उसी कैटेट वाले मतलब उसमें बैच बैठाएंगे। तो इससे ये होता है ना कि मतलब ये लोग जो हैं बच्चों को लाते हैं और बाकी दूसरे कोचिंग में भेजते हैं पढ़ने के लिए। अपने कोचिंग में लोग बस केवल यही एजी चला सकते हैं, मतलब एक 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 क्लास इन लोग के पास चल सकता है, बाकी और कोई चलता नहीं है।
और वो भी एजी का सिलेबस इतना बदल चुका है, है ना, सिलेबस में आप देख रहे हो पैटर्न बदल चुका है। जो एग्रीकल्चर ग्रुप को ही सिर्फ पढ़ाते हैं वो अब यूपी कैटेट एजी ग्रुप के बच्चों को सेलेक्ट करा ही नहीं सकते, क्योंकि आप लोगों ने देखा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का लेवल क्या था। वही संस्थान एग्रीकल्चर वालों को जो इंटर एग्रीकल्चर से किए हैं उन्हीं को उनको सेलेक्ट करा पाएगा, जिनके यहाँ math group, bio group, AG group सब चलता हो, हर लेवल की पढ़ाई होती हो, वही संस्थान आप सभी को सेलेक्ट करा सकता है। चलिए बताइए।
तो यहाँ पे तो मतलब सभी सभी क्लास अच्छे से मतलब अलग अलग चलते हैं। मतलब यहाँ की जो पढ़ाई आप लोग देखेंगे, मैं मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जब मैं यहाँ पहले पहले आया था कोचिंग,
जब आपने डेमो ले लिया दूसरी कोचिंग्स में, उसके बाद फिर जब आप आए यहाँ पर, फिर क्या हुआ?
मैं दूसरे मैं दूसरी कोचिंग जब डेमो लिया तो क्या किया दूसरे कोचिंग वाले हमको दूसरे कोचिंग में भेजें, तो हमने तो वहाँ पे पढ़ा। तो मतलब क्या होता है, मतलब एक सब्जेक्ट कोई थोड़ा मतलब थोड़ा बहुत अच्छा पढ़ा दिया, बाकी और सब सब्जेक्ट वैसे चल रहे हैं जैसे मतलब हम इससे अच्छा इंटर पढ़ के आए थे। तो अब मतलब इन लोगों को क्या हम कुछ कह तो सकते नहीं, लेकिन अब ऐसा होता है कि मतलब हमने फिर सोचा कि मतलब चलो सर का, क्योंकि हम हमने सबसे पहले ही सर का नंबर और कोचिंग का नाम नोट करके रखा था। फिर जब हम कोचिंग में आए तो सर हम आपको मतलब बता रहे हैं कि मतलब जब हम गए सर की क्लास चल रही थी उस समय, उस समय फिजिक्स की क्लास ही चल रही थी।
एयरफोर्स वाली।
हाँ नहीं नीचे तो एयरफोर्स की चली थी पहले, लेकिन हम थोड़ी देर बैठे थे बाहर, तब तक तो एयरफोर्स की क्लास चल रही थी।
हम्म।
लेकिन जब हम ऊपर गए तो जो ऊपर वाली सर की ऑफिस है, जब उस ऑफिस में गए तो देखें तो सर की मतलब क्लास चल रही थी B H U I C R के लिए, तो फिजिक्स की। और हमने अंदर क्लास में पहले डेमो लेने नहीं गए हम, तो हमने बस ऑफिस में बैठा था, इसे मतलब वहाँ जो ऑफिस में बैठती हैं मैम उनसे बातचीत चल रही थी। तो हमने बस यही चीज़ एक चीज़ सुना था कि सर एक्सीलरेशन एक्सीलरेशन का डिफिनेशन बता रहे हैं। हमने कहा जब सर इतना मतलब इतना छोटे लेवल से बता सकते हैं तो कितना अच्छा वो पढ़ाते होंगे। तो और सर की एक चीज़ और खासियत है कि इस कोचिंग में आपको एकदम नाइन्थ क्लास से लेकर के आपको ट्वेल्थ क्या हमको लगता है तो आप अगर बैठेंगे तो जेई मेंस तो निकल ही जाएगा आपका, ये तो श्योर है। अब मतलब कोई कैसे मेहनत कर रहा है, क्योंकि हर चीज़ देखिए मेहनत सबको सब कुछ आती रहती है, लेकिन आदमी पेपर में बैठ के बंदा मतलब कर नहीं पाता कुछ चीज़, कुछ चीज़ मतलब उसका पेपर में ऐसा होता ना कभी कि मतलब हड़बड़ाहट होती, पहले आप पेपर देते रहो तो फिर दिक्कत होता उसे, क्योंकि उसमें तो गलती कोई नहीं, बस उसमें गलती होती है अपनी प्रैक्टिस की। तो इसमें तो मतलब ये हुआ कि मतलब हमने देखा तो सर मतलब इतना छोटे चीज़ से अगर पढ़ा रहे हैं तो मतलब यहाँ पे बहुत अच्छी पढ़ाई होती होगी। और ऐसा जब हमने पहली बार डेमो क्लास लिया तो हमें सबसे अच्छी पढ़ाई है, क्योंकि हमने जो अदर कोचिंग में देखा तो वहाँ पे सब लोग क्या करते थे, जब हमने गए तो हमने मतलब पूछा कि सर कि आप कम से कम बी एच यू या फिर आई सी आर फिर कैडेट का सिलेबस हमको दे दीजिए, क्योंकि किसी के पास तो सिलेबस ही नहीं था। सब लोग कह रहे हैं कि सिलेबस बेटा सिलेबस कोई नहीं है, सिलेबस कोई पता नहीं होता, वही बस पढ़ो जो हम पढ़ा रहे हैं, जितना पढ़ा। अरे इतना क्या पढ़ो भाई, कुछ हम भी तो पढ़ेंगे, हम भी तो पढ़ के आए हैं।
कहने का मतलब यह है कि बहुत सारी दुकानें यहाँ कानपुर में हैं, सब ICAR BHU लिखे हुए हैं, लेकिन ICAR BHU का सिलेबस तक किसी को नहीं पता है। यूपी कैटेट में क्या आता है किसी को नहीं पता। देखिए, इस बार हमने 2011 से लेकर के 2019 तक का पूरा डिस्कशन कराया यूपी कैटेट एग्जाम के पहले। आप सभी लोगों को मालूम होगा जो भी मुझे क्वेश्चंस मिल, मिले थे, ठीक है, बच्चों के द्वारा, ठीक है, मेमोरी बेस्ड जो भी क्वेश्चंस हमें मिले थे, हमने पूरी तरीके से बच्चों को अच्छे से पढ़ाया। अब रही बात एजी ग्रुप के जो छात्रों का सिलेबस से बाहर आया ना पेपर, इसीलिए उनको थोड़ा दिक्कत आई, बट इस बार मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सिलेबस से बाहर ना आए, सिलेबस से ही आएगा। ये लड़ाई बंद नहीं हुई है, आप सभी देख रहे हैं कि शुरू से मैं लड़ता चला आ रहा हूँ, है ना, आवाज़ अपनी उठा रहा हूँ, और तब तक मैं लड़ता रहूंगा जब तक कि ये क्लियर नहीं कर देता विश्वविद्यालय कि एजी ग्रुप का सिलेबस क्या है। सिलेबस क्लियर मिल जाएगा। आप सभी लोग कानपुर आओगे तो सबसे पहले हम लोग सिलेबस की मांग करेंगे, है ना। 3 से 4 दिन में हम लोगों को सिलेबस पता चल जाएगा कि हमको पढ़ना क्या है, भारत भारती प्रकाशन पढ़ना है या जो है हम लोगों को एनसीईआरटी पढ़ना है। तो प्यारे बच्चों, जो आप लोगों ने 11th और 12th पढ़ा है, एजी ग्रुप की मैं बात कर रहा हूं, अगर भारत भारती प्रकाशन की बुक आप ले-, आप लोगों ने पढ़ा है तो भारत भारती ही हमें चाहिए, वही सिलेबस चाहिए। अगर वो एनसीईआरटी लागू करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, हमें बता दें कि एनसीईआरटी हम पूछेंगे, हम लोग एनसीईआरटी पढ़ना शुरू कर देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से VIKAS VERMA जो है, अ, विभिन्न कोचिंग संस्थानों में डेमो लेने के बाद Tiwari Agriculture Academy का जो है चुनाव किए, यहाँ पर पढ़ाई शुरू कर दी। पूरे साल जो है इन्होंने जो है पढ़ाई किया। अच्छा, खास बात यह है कि VIKAS VERMA coaching के प्रति जो है बहुत समर्पित रहे पूरे साल। और जैसे मान लीजिए कोई अध्यापक आते हैं तो उनका मार्कर देना, उनमें इंक डालना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो ये सब करते थे। तो कुछ बच्चे इनके साथ जो बैठ करके पढ़ते थे वो हंसते थे, है ना, कि VIKAS VERMA यहाँ पर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन VIKAS VERMA को पता था कि एक मंदिर है, आप लोग मंदिर में जाते हो ना, वहाँ पर आप चढ़ा करके आते हो, तो मंदिर में ये भी एक मंदिर है। अगर यहाँ पर कोचिंग के लिए अगर आप कोचिंग में झाड़ू लगा देते हो, कोचिंग के लिए कुछ काम कर देते हो, है ना, तो मुझे लगता है कि वो आपको देवी सरस्वती आपको साक्षात आपको आशीर्वाद दे रही हैं, ठीक है। आप मंदिर में काम कर रहे हो तो वह मंदिर है, है ना। यहाँ पर गुरु जो है, गुरु भगवान के समान होते हैं, माता पिता और गुरु तीन ही तो हैं। अगर आप यहाँ पर कुछ काम थोड़ा सा कर भी दे रहे हो, हमारा सपोर्ट कर दे रहे हो, तो शायद जो है व्यवस्था और अच्छी हो जाती है अगर बच्चों का सपोर्ट रहता है, है ना। तो प्यारे बच्चों, इसके बाद क्या हुआ VIKAS VERMA आगे बताएंगे।
जैसा कि सर कह रहे हैं कि मतलब हम यहाँ पे मतलब कोचिंग के बारे में समर्पित रहते थे, क्योंकि यहाँ पे ऐसा होता ना कि मतलब अधिकतर कार अधिकतर काम यहाँ के मतलब जो जैसे हमारे जो अच्छे अच्छे टीचर्स हैं वो लोग अपना कर मतलब कर देते हैं, जैसे पेपर ऊपर टाइप करवा लेते हैं, मतलब सब अच्छे मतलब यहाँ पे जो टेस्ट की सीरीज बनती है सब टीचर्स बैठ के खुद अपना सब टेस्ट सीरीज देते हैं और उसको सब Tiwari SIR सब चेक करते हैं। तो यहाँ पे ऐसा होता था ना कि मतलब सर कभी कभी बिजी रहते थे, तो मतलब ऐसा क्योंकि सर कभी अपना काम किसी दूसरे के ऊपर नहीं छोड़ा। जैसे कुछ कोचिंगों में ऐसा है कि मतलब ये लोग हैं कहीं से दूसरा का पेपर अपलोड है फेसबुक पे, वहाँ से उठा लेते हैं तो वही पे टेस्ट करवा देते हैं। लेकिन सर <coughs> लेकिन सर कभी ऐसा नहीं करते हैं। सर का मतलब जैसे है सर अपना जितना जितना क्वेश्चन बनता है सब अपना सर सब मतलब सब चेक करते हैं, तब फिर कहीं जाके उसका टेस्ट करवाते हैं। तो ऐसा होता था तो मतलब सर कभी बिजी हो गए तो मान लो मार्कर में इंक डाल दिया हमने, तो मतलब ऐसा सब हम कर देते थे, ऐसी कोई बात नहीं है। तो मतलब कुछ बच्चे मजा लेते थे, लेकिन उससे हमें कोई मतलब नहीं, क्योंकि हमें तो हम तो मतलब पूरा सर के ऊपर डिपेंड थे। क्योंकि हम जिस दिन जब कोचिंग में आए थे तो जब हमने मतलब सर से बातचीत हुई तो सर से हमने बताया कि मतलब सर ये दिक्कत हमें अपनी दिक्कत हमने पूरी सब सर को बताई। सर ने कहा कोई दिक्कत ना लो, जो होगा हम सब मतलब सब हम घर पे तुम्हारे बात कर लेंगे, बस तुम पढ़ते रहना, तुम अपने पढ़ाई पे ध्यान देते रहना, बाकी जो होगा सब हम देख लेंगे। तो हमने उसी दिन से मतलब खुद को सर के ऊपर पूरा डिपेंड कर दिया। मतलब हम बस केवल रूम पे रहते थे, पढ़ते थे, बस इतने हमारा काम था, बाकी और जितना हमें कोई दिक्कत हुई सर से हम पूरा तुरंत पूछते थे। यही था हमारा मतलब। और फिर हमने जब मतलब और सर की जितनी भी आज तक जितना भी सर ने बताया, जितना भी टेस्ट सीरीज दिया, सबको हम पूरा सॉल्व करते थे। और मतलब सर की, क्योंकि सर का तो क्लास सारा दिन रहता है, और ये होता है कि मतलब हर कोचिंग में क्या है, एक घंटे की आप अगर फीस दे दिए तो आपको <coughs> एक घंटे की क्लास दी जाएगी, या फिर वो भी होगा कि आपको आधे एक घंटे की क्लास मिलेगी। कोई कहानी, क्योंकि क्लास में सब लोग आके हुआ करते हैं सभी कोचिंगों में। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि मतलब सर का तो अगर एक घंटे की क्लास होनी है तो उसमें करीब ढाई घंटे चलता है, क्योंकि सर की कोई क्लास ऐसी नहीं हो जो दो घंटे से कम चली हो। क्योंकि हर कोचिंग वाले तो फीस लेते हैं दो घंटे की, लेकिन पढ़ाते हैं आधे घंटे एक घंटे। लेकिन सर तो अगर दो घंटे की फीस ले रहे हैं तो करीब तीन घंटे चार घंटे क्लास चलती है। अगर कोई बंदा मतलब कोई बच्चा भी पढ़ना चाह रहा है कि सर हमको इतना बताइए, तो सर तो उसको सारा दिन पढ़ा सकते हैं आराम से बैठ करके। ये नहीं मतलब कि हाँ आप अगर आपको थोड़ा कम आ रहा तो आपको छोड़ दिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ कोचिंग में। यहाँ पे सबको मतलब समान भाव से देखा जाता है। किसी को मतलब जिस अगर मतलब जैसे अगर मार पड़ रही है तो सबको पड़ती है, ये नहीं कि मतलब केवल जिसको आता है उसको छोड़ दिया जाएगा, जिसको नहीं आता उसको उसको मतलब मारा जाएगा, ऐसा नहीं है।
हफ्ते में एक दिन तो मार पड़नी ही पड़नी।
हफ्ते में एक दिन कॉपी यहाँ जरूर चेक होती है और सब पीटे जाते हैं, सुना जाता है पूरा एकदम। ये तो एक तरफ से है, क्योंकि हमें भी पड़ी है कई बार, हमको हम जानते हैं इसको।
अच्छा, दूसरी बात यह है कि जब लॉकडाउन हो गया, कोचिंग बंद हो गई, तो ये VIKAS VERMA जो है घर जा रहे थे, क्योंकि इनका पार्टनर घर चला गया, अपना गैस सिलेंडर लेके चला गया, बर्तन लेके चला गया, होटल बंद हो गया सब, ये घर जा रहे थे। फिर भी जो है हमने इनसे पूछा क्यों घर जा रहे हो, ठीक है, तो इन्होंने अपने पिताजी से बात करवाया, ठीक है। तो इनके पापा ये बोले कि सर जो है अब इनको घर भेज दीजिए, क्योंकि यहाँ पर होटल वोटल बंद हो रहा तो खाएंगे कहाँ पिएंगे, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हमने कहा वो सारी चीज़ें हम व्यवस्था देख लेंगे, ठीक है। तो आगे की क्या प्रोसेस रही, हमने इनको रोका, ये जा रहे थे घर।
हाँ, जब मैं लॉकडाउन हो गया तो मतलब ये हुआ कि मतलब सभी तो पार्टनर तो चले गए क्योंकि पूरा हॉस्टल खाली हो गया, कोई था नहीं। तो हमने क्या हुआ सर से बात किया, हमने सर दरअसल ये होता है ना कि मतलब जब हम घर जाते थे तो सर से पूछ जाते थे, कोई भी काम होता तो सर से एक बार ज़रूर पूछते थे। तो हम घर जाने जा रहे थे तो मतलब सर से बात कराएं पापा का, तो पापा भी पापा बात हुई सर की, तो सर ने ये बोला कि मतलब कोई दिक्कत नहीं, तुम यहाँ कानपुर रहो और खाने पीने की व्यवस्था सब हम कर देंगे। हम आपको बता दें कि मतलब सर तो एक प्रकार से हम लोग के लिए भगवान के समान है। आपको ये रियलिटी बता रहे हैं, आप जब आइएगा कानपुर में आप एक महीने रह करके यहाँ पे देख लीजिएगा, क्योंकि देखिए घर पे मतलब पेरेंट्स हमारे केवल पैसे दे सकते हैं, वहाँ से आपको देख तो नहीं रहे, लेकिन सर जो जैसा मतलब अपने बच्चों को देखते हैं, क्योंकि अगर सर मतलब सर इतना मतलब यहाँ पे अपना व्यवस्था इतनी टाइट है कोचिंग की कि सर के सामने तो कोई बच्चा निकल नहीं सकता कहीं भी, एक बार रोड पे नहीं दिखाई देगा। तो ये होता था कि मतलब जैसे कुछ बच्चे हैं तो मतलब निकल जाते थे खेलने वेलने, लेकिन जैसे मतलब जो सर के अंडर जितने बच्चे थे कोई कहीं एक मतलब कहीं बाहर तक नहीं निकलता था। तो ये हुआ कि मतलब हमने आके सर से पूछा कि सर हम घर जाने वाले हैं, तो पापा सर कहें ठीक, पापा से बात कराओ, तो हमने कराया। तो मतलब यही हुई कि मतलब मेस बंद हो गए थे तो इस समय चल नहीं रहा था, तो आप जानते ही हैं लॉकडाउन में क्या हो रहा था। तो सर ने बोला कि चलो ठीक, खाने पीने की व्यवस्था हम करवा देंगे। अब आप समझिए कि मतलब हम यहाँ रुके थे, जहाँ से मतलब सर का खाना जहाँ से बनता है वहीं से मेरा भी खाना आ रहा था। अब आप इतना सोच सकते हैं कि मतलब अगर सर इतना कर सकते हैं, क्योंकि सर रोके हैं तो मतलब ये होता ना सर एक प्रकार से मतलब आपके पेरेंट्स ज़्यादा आपकी देखभाल कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि घर से केवल पैसा मिलता है, बाकी घर वाले देख नहीं रहे तुम क्या कर रहे हो, जो होता है सब यहाँ पे सर देखते हैं। और per day sir per day सबको चेक करते हैं कौन क्या कर रहा है, ये तो श्योर है। क्योंकि यहाँ पे मतलब जो होता है ना मतलब कि तो सर की बहुत बड़ी ग्रुप है, जैसे मतलब ये हमारे कोचिंग के जो टीचर्स हैं इनकी बहुत बड़ी ग्रुप है। <clears throat> तो यहाँ पे पर डे मतलब बच्चों की हर एक एक बच्चों के पास कॉल किया जाता है शाम को, सबसे बातचीत होती है, जितना भी टेस्ट होता है मतलब सबका नंबर सबके घर भेजा जाता है।
जो भी हॉस्टल में बच्चे रुके होंगे उनके पास रात में कोई ग्यारह बजे चले जाएं,
<clears throat> जो हाँ सर, सर रात में भी हॉस्टल में जाते हैं, मतलब बच्चों से मिलने, बच्चों से देखते हैं क्या कर रहे हैं सब, पढ़ाई चल रही कि नहीं चल रही।
पढ़ाई चल रही है नहीं चल रही है।
क्योंकि अधिकतर ये होता ना कि मतलब सर तो पर डे इतना काम और इतना वर्क दे देते हैं, अगर बच्चा पढ़ने वाला हो तो शायद उठ ना पाए।
अच्छा, कुछ बच्चे ऐसे हैं जब संडे की क्लास यहाँ पर लगाई जाती है, कुछ स्पेशल टीचर आते हैं पढ़ाने, तो कुछ ऐसे बच्चे हैं तो सोते रहते हैं, कुछ ऐसे बच्चे हैं कि जो खेलने चले जाते हैं, है ना। अगर मान लो तीस बच्चे हैं तो तीस में दस आते हैं, तो उन बच्चों को क्या कहना चाहोगे संडे की क्लास के लिए?
हम ये कहना चाहते हैं कि मतलब संडे की क्लास कोई मिस ना करे, क्योंकि संडे के क्लास के दिन अब आप समझ सकते हैं संडे को सर का अगर मतलब क्लास सर बोले हैं कि हम तीन घंटे की क्लास लेंगे, तो उस दिन तो ऐसा हो जाता है कि पाँच छः घंटे सात घंटे क्लास, क्योंकि उस समय मतलब <clears throat> सर की इतने बैच चलते हैं, जैसे सर का बैच है तो एयरफोर्स का, क्योंकि एयरफोर्स का ऐसा होता है ना, इतनी भीड़ है सर के पास, जानते हैं सर काका देव के ब्रांड है फिजिक्स के, तो एयरफोर्स की इतनी भीड़ होती है तो मतलब सर क्या करते हैं कि एयरफोर्स का केवल दो घंटे की होती है जिसमें टेस्ट होता बस, <clears throat> और बाकी फिर सर एयरफोर्स की क्लास नहीं होती है। उस दिन
उसके बाद जो है सारी क्लासेस एग्रीकल्चर की होती हैं, मतलब दो घंटे हमने एयरफोर्स पढ़ा दिया, इसके बाद हम जो है मैथ बायो एजी वालों को बुलाते हैं, फिर उनके ऊपर लगते हैं, मतलब इक्वली जो है सब पर टाइम दिया जाता है यहाँ पर, है ना, संडे को, मतलब संडे भी यहाँ पर ऑफ नहीं रहता है, ठीक है।
उसके बाद सारी क्लासेस एग्रीकल्चर चलती हैं।
दूसरी बात यह है कि अगर जो रैंक आप इनका सुन रहे हो 2046, अगर ये लॉकडाउन के पहले चले गए होते तो ये रैंक आती 8000 कम से कम। फिर भी मुझे ये भरोसा नहीं था कि जो है मतलब इतनी ज़्यादा रैंक आ जाएगी। मैथमेटिक्स 80 क्वेश्चन आता है और वही मैथमेटिक्स कहीं ना कहीं थोड़ा सा गड़बड़ कर देता है। अब फिजिक्स और केमिस्ट्री इनका तो बहुत अच्छा पेपर गया, उसी के आधार पर इनका जो है रैंक इतना अच्छा आया है, नहीं तो रैंक जो है बहुत ही ऊपर चला जाता अगर फिजिक्स केमिस्ट्री इनका मजबूत नहीं होता। ऐसे जो एजी के छात्र हैं, है ना, वो एग्रीकल्चर तो कर ही लेते हैं, अगर physics chemistry math zoology botany अच्छे से किसी कोचिंग में पढ़ा दिया जाए, वो सिर्फ और सिर्फ Tiwari Agriculture में ही ये सब्जेक्ट अच्छे चलते हैं। अगर इतना आपने अच्छे से तैयार कर लिया ना तो आपकी रैंक बहुत अच्छी आ जाएगी, क्योंकि एग्रोनॉमी, हॉर्टिकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री तो सबको ही पढ़ लेता है। हम कहते हैं कोचिंग ना करने आओ तब भी आप याद कर सकते हो, क्योंकि 11-12 में आप इतना पढ़े होते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो मुख्य सब्जेक्ट है physics chemistry zoology botany math, अगर इतना आपने अच्छे से तैयार कर लिया ना बढ़िया से, तो आपकी रैंक बहुत अच्छी आएगी, मतलब टॉप 100 के अंदर आपकी रैंक आ जाएगी, है ना। और यही आपके लिए फायदा है कि Tiwari Agriculture एकेडमी में Tiwari SIR स्वयं फिजिक्स केमिस्ट्री देखते हैं। और आप आइए, आप सभी का स्वागत है जो नए सत्र के लिए हैं, 2021 में एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं, उनके लिए 20 अक्टूबर से क्लासेस शुरू हो रही हैं, ठीक है। VIKAS VERMA की जब ये रैंक आई तो ये घबरा गए थे कि मेरा हो नहीं पाएगा, पूछो इनसे, बहुत घबरा गए थे। फिर हमने कहा घबराओ नहीं, मैं पूरी काउंसलिंग करूंगा। और आप लोगों ने देखा वन बाई वन पहले स्टेप से लेकर के एडमिशन तक जो है हम इनके साथ रहे, इनकी काउंसलिंग मैंने कराया, इनका एडमिशन भी कराया, ठीक है। सीएसए का लखीमपुर खीरी कैंपस इनको मिला है, नहीं तो इनसे कम रैंक वाले जो 1400 रैंक, 800 रैंक, 900 रैंक वालों को कहीं पर कोई भी सीट नहीं मिली है, ना तो फ्री मिली है ना तो पेड मिली है। फिर भी इनको जो है 2046 रैंक पर अगर हमने दिलवाया है तो इसका मतलब यह है कि अगर आप कोचिंग संस्थान के डायरेक्टर के संपर्क में रहते हैं लगातार, तो हमें भी लगेगा कि भाई ये स्टूडेंट हमारे संपर्क में है, तो हम भी आपके बारे में सोचेंगे। देखो कोचिंग तो बहुत सारे बच्चे करते हैं, लेकिन कुछ ही बच्चे सेलेक्ट हो पाते हैं, वही बच्चे सेलेक्ट हो पाते हैं ना जो कोचिंग डायरेक्टर के संपर्क में होते हैं, ठीक है। बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं, ठीक है, जो मेरे पास कॉल ना करके किसी टीचर के पास फोन कर देते हैं। तो ऐसे विद्यार्थियों से भी मैं कहना चाहूंगा कि वो जो है किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट टीचर से बात ना करके अगर उनको किसी सब्जेक्ट में दिक्कत है वो मुझे कॉल करें, हम उनको जो है अपने अध्यापकों को बताएंगे कि इस बच्चे को ये दिक्कत है, है ना। तो अगर हमें सारी चीज़ें आप अवगत कराएंगे तो हम अपने अध्यापकों से बहुत अच्छे तरीके से बोलेंगे कि ये बच्चा बहुत खास है अपना, इसको अच्छे से देखिएगा। लेकिन अगर बच्चों आप लोग, हो सकता है आप किसी टीचर से आप कुछ ऐसा पूछो और टीचर हो सकता है, बुरा मान जाए, वैसे ऐसा होता नहीं है, है ना, रेयर कंडीशन में होती है। तो वो चीज़ आपको अगर किसी भी चीज़ में आपको दिक्कत है, है ना, तो आप हमसे कहिए, वो समस्या सॉल्व कराई जाएगी। वैसे हमारे यहाँ जितने भी अध्यापक पढ़ा रहे हैं बहुत ही अच्छे हैं और बहुत ही योग्य हैं और हर बच्चे की बात को सीरियस लेते हैं और कोशिश करते हैं, हर बच्चे का चेहरा देख के पढ़ाते हैं कि समझ में आया कि नहीं आया। ऐसी यहाँ पर फैकल्टीज हैं कि आपको लगेगा, और आप लोगों ने देख भी लिया यूट्यूब चैनल के माध्यम से, आप लोगों ने सभी टीचरों को देखा कितने मेहनत से, कितने ईमानदारी से, कितने निष्ठा से, कितनी श्रद्धा से पढ़ाते हैं, है ना। वैसे टीचर आपको कहीं पर देखने को नहीं मिले होंगे जैसे टीचर हमारे संस्थान में पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो जब इनकी 2046 रैंक आई तो डिस्टर्ब हो गए, हमने कहा डिस्टर्ब ना हो, एडमिशन कराने का काम मेरा है। मैं जब ये एडमिशन लेता हूं तो मैं कहता हूं गारंटी हमारी है, एक दिन भी आप एब्सेंट ना होइए, कोचिंग आइए, एडमिशन ना होए तो कहना, है ना। वही इनके साथ हुआ। देखिए ये घबरा गए थे, इतनी रैंक आ गई थी, फिर भी अपनी ही कोचिंग संस्थान में जो एक साल की कोचिंग की है वो मेरे संपर्क में जो नहीं थे, जो हमसे कांटेक्ट में नहीं थे, उनका एडमिशन नहीं हो पाया है। और जो हमारी बात को सुन रहे हो, जो एक वर्षीय कोचिंग यहाँ पर किए हैं, उनकी रैंक ज़्यादा आई है, अगर उनका एडमिशन नहीं हो पाया है तो अभी भी वो संपर्क हमसे कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो है संपर्क में नहीं रहते हैं, ठीक है, शर्माते हैं या जो भी कुछ हो उनका, ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हों, तो डायरेक्ट हमसे बात करिए कि सर मेरी इतनी रैंक आई है, हम क्या करें। तो बच्चों ज़रूर हम उसका समाधान बताएंगे। काउंसलिंग, देखो खेल होता काउंसलिंग में, रैंक तो बहुत लोग अच्छी अच्छी रैंक लाते हैं लेकिन सिलेक्शन नहीं हो पाता। सिलेक्शन सिर्फ कोचिंग कराती है, वो भी Tiwari Agriculture Academy ने upcatet पे पूरी तरीके से पीएचडी कर ली है। तो इससे अच्छा संस्थान और इससे अच्छा गाइडेंस देने वाला कोई संस्थान ना आगे होगा ना हुआ अभी तक। फिलहाल एग्रीकल्चर के क्षेत्र में क्रांति आई है। मुझे पता है upcatet में सिलेक्शन कैसे दिलवाना है, एडमिशन कैसे करवाना है। अगर देखो बच्चों, कम रैंक वालों को, अच्छी रैंक वालों को तो अपने आप एडमिशन हो जाता है, लेकिन VIKAS VERMA जैसे रैंक लेकर के हमने काउंसलिंग कराया और ये साबित कर दिया कि जिसकी ज़्यादा भी रैंक होगी उसका भी चयन होगा, भले ही वो फ्री पेड, फ्री में ना हो, पेड में हो। आजकल का जो ज़माना है, जो कंपटीशन है, इसमें बच्चों आपको चाहे फ्री मिले चाहे पेड मिले, आप सीट रिजर्व करिए, आप एडमिशन लीजिए, पढ़ाई चालू कर दीजिए, ठीक है। तो बच्चों जो है आप देखें कि इतनी ज़्यादा रैंक होने के बावजूद भी हमने इनकी काउंसलिंग किया और इनका एडमिशन करवाया, ठीक है। और भी जितने भी बच्चे ऐसे हैं जिनकी रैंक जो है ज़्यादा है, देखो जिनकी ढाई हज़ार से ज़्यादा रैंक है कुल मिलाकर के ढाई हज़ार प्लस वाले जो है अब काउंसलिंग के चक्कर में ज़्यादा ना पड़े, काउंसलिंग कराते रहे, कोई दिक्कत नहीं, सेकंड काउंसलिंग में प्रतिभाग करते रहें और उनको समय नष्ट नहीं करना, क्योंकि काउंसलिंग महीनों चलेगी और एक महीना अगर आपका जो है लॉस होता है कोचिंग का ना तो बहुत नुकसान हो जाएगा। इसलिए सारे बच्चे जो जिनकी रैंक ढाई हज़ार के ऊपर है वो मूड बना लें कि हमें कोचिंग करना है, छः से सात महीना बचा हुआ है, इसमें अच्छे से पढ़ करके 2021 का एग्जाम क्रैक करना है। Tiwari SIR के सानिध्य में जो है एडमिशन जरूर मिलेगा, ठीक है, किसी न किसी विश्वविद्यालय में आपका एडमिशन जरूर होगा, ठीक है। तो जिनकी रैंक ज़्यादा है वो कोचिंग आ जाए, अगर उनका सेकंड काउंसलिंग में नाम आ जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो अपना एडमिशन ले लेंगे, उनकी फीस जो भी यहाँ जमा किए होंगे वो फीस वापस कर दी जाएगी, उनका स्वागत भी किया जाएगा कोचिंग संस्थान में यूट्यूब चैनल के माध्यम से। अच्छा, जो भी विद्यार्थी जो है कानपुर सीएसए पा गए हैं, ठीक है, और हमारे संस्थान से कहीं ना कहीं से उनको लाभ मिला है, ठीक है, किसी भी प्रकार का, चाहे पढ़ाई से संबंधित हो या कोई गाइडेंस उन्होंने लिया हो हमसे, तो वो अपना लाइव इंटरव्यू हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से दे सकते हैं, जिससे उनके पीछे आने वाले जितने भी उनके जूनियर हैं या उनके जो मित्र हैं वो सभी जो है उनसे मोटिवेट होकर के और 2021 का एग्जाम क्रैक करें, ठीक है। तो बच्चों, VIKAS VERMA जो है अपनी बात को आप बताए, और भी जो बातें हैं वो भी करेंगे आपसे, ठीक है, ठीक है VIKAS VERMA, और भी जो आपके मन में हो संस्थान के बारे में, ठीक है, वो भी बताओ। और जो आएंगे यहाँ स्टूडेंट, चाहे एग्रीकल्चर के हों, चाहे मैथ के हों, चाहे बायो के हों, उनको कैसे यहाँ पर पढ़ना है, ठीक है, वो चीज़ आप बता दीजिए।
सबसे पहले तो इस पे बताइए कि कैसे आपने तैयारी करी, क्या क्या सब्जेक्ट पढ़े, क्या क्या टॉपिक्स पढ़े, कहाँ कहाँ से पढ़े, और जो अब तैयारी करेंगे बच्चे तो वो कैसे तैयारी करें।
देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें कि मतलब यहाँ पे क्या होता है, एन सी ई आर टी टोटल चलती है। जैसे एन सी ई आर टी हो गई, क्योंकि केमिस्ट्री तो टोटल एन सी ई आर टी अच्छे से चलती है। मतलब यहाँ पे जो सर हैं वो एन सी ई आर टी इतना अच्छा एक्सप्लेन करते हैं कि मतलब आप पढ़ के खुद देख लेंगे यहाँ पे। क्योंकि और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिजिक्स का तो एक ब्रांड है, फिजिक्स का तो आप कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि फिजिक्स से इतनी अच्छी तो कोई कान, कानपुर में पूरे नहीं चलती होगी, जहाँ तक हमें मानना है। क्योंकि हम तो आप जानते होंगे, मतलब हम तो करीब देख चुके हैं सबका फिजिक्स, लेकिन जैसा Tiwari SIR पढ़ा देते हैं फिजिक्स, ऐसा तो कोई पढ़ा ही नहीं सकता कभी। और जो है मैथ, मैथ तो आपका यूनिवर्सल चलेगा, टोटल यूनिवर्सल मैथ चलती है यहाँ पे। और जो होगा बायो, बायो का तो एन सी ई आर टी आप लोग जानते होंगे। और बाकी एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर जैसा आपने मतलब जैसा सर ने बताया कि मतलब जो बुक चलती है अब हाँ इलेवंथ और ट्वेल्थ में जो चलती है उससे पूरी तैयारी करें।
इलेवेंथ और ट्वेल्थ
बाकी और यहाँ का जो मैटर मिलेगा आपको, मतलब जो और एक्स्ट्रा मैटर होंगे यूपी कैटेगरी वो सर खुद देंगे, उसको सर पर डे प्रोवाइड करते रहते हैं मैटर, टॉपिक वाइज मैटर आपको मिलता है।
टॉपिक वाइज जो भी टॉपिक हम पढ़ाएंगे वो टॉपिक वाइज आपको देते रहेंगे, ठीक है। आपको कोई मार्केट से किताब नहीं खरीदनी है, जो आप लोगों ने एलेवेंथ और ट्वेल्थ में बुक्स पढ़ा वही बुक्स आपको लेकर के कानपुर आना है, ठीक है। कुल मिलाकर के ये है। साथ ही साथ जो एडिशनल चीज़ें होंगी वो आपको टॉपिक वाइज यहाँ से कोचिंग से आपको मिलता रहेगा, और जितना कॉपी में नोट्स बनवा दिया जाए उसी नोट्स को बार बार आपको पढ़ना है। बहुत सारी किताबों में उलझना नहीं है, है ये किताबें पढ़ लें वो किताबें पढ़ लें, कुछ नहीं पढ़ना, सिर्फ और सिर्फ जो है हमारा नोट्स रिवाइज करना है। एग्रीकल्चर में, एग्रीकल्चर में जो भी सर पढ़ाएं, ठीक है, वो सारा कुछ आप याद करते रहिए। वैसे बहुत अच्छा एग्रीकल्चर पढ़ा रहे हैं सर योगेंद्र सर, बहुत अच्छे टीचर हैं, आप लोगों ने देखा भी जो है यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो हमने सर से कहा है इस बार जो भी बच्चा आए तो उन सभी बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से सारी टर्मिनोलॉजी क्लियर हो जाए, सारी कुछ क्लियर हो जाएगी आप लोगों को। एग्रीकल्चर वैसे भी आपका तैयार है, ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। मेन जूलॉजी, बॉटनी और आपका जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ है, और ये सारे सब्जेक्ट आप जानते हैं सबसे बेस्ट है, इससे बेस्ट कुछ भी नहीं हो सकता। अच्छा, जो एक बार कोचिंग कर चुके हैं, जो कानपुर में किसी भी कोचिंग संस्थान में एक बार कोचिंग कर चुके हैं, उनका मोस्ट welcome है, है ना। उनके लिए जो है जो भी फीस सबके लिए होगी उन बच्चों के लिए विशेष छूट दी जाएगी फीस में, फीस नाम मात्र की ली जाएगी, ये समझ लो निःशुल्क होगा एक तरीके से। उन विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है Tiwari Agriculture Academy में। मैं चाहता हूं कि वो सारे बच्चे आएँ और टॉप हंड्रेड के अंदर उनकी रैंक अब की बार आ जाए, ठीक है, क्योंकि physics, chemistry, math, zoology, botany ही उनकी कमजोर है, इसी वजह से उनका जो है रैंक कहीं ना कहीं से ऊपर चला गया। काफ़ी बच्चे हमसे जुड़े हैं जो दूसरे कोचिंग संस्थान के हैं और वो कहते हैं सर जो है आपके बारे में मुझे पता नहीं था, या किसी दूसरे ने गुमराह कर दिया, या सीएसए में कोई हमारे भैया पढ़ते हैं उन्होंने गुमराह कर दिया, उन्होंने कह दिया वहाँ चले जाओ, है ना, आपके बारे में पता नहीं था कितनी अच्छी आप फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ाते हैं, इतना अच्छा यहाँ पर मैथ पढ़ाया जाता है, इतना अच्छा जूलॉजी बॉटनी सर पढ़ाते हैं, है ना, ये मुझे मालूम नहीं था। बाद में वो पछताते हैं। तो बच्चों आप लोगों को कोरोना ने तो सब क्लियर कर दिया, कोरोना ने सभी कोचिंग संस्थानों की पोल भी खोल दी है, क्लियर हो गया है। अब किसी भी रिपीटर बच्चे को कहीं दूसरे संस्थान में जाने की जरूरत नहीं है। सारे बच्चों का Tiwari Agriculture Academy में हार्दिक स्वागत है। फीस की कोई बात नहीं है, जो भी फीस आप गुरु दक्षिणा के समान देंगे वो मुझे स्वीकार है, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। जो रिपीटर छात्र हैं वो जरूर आएंगे, है ना, क्योंकि एक साल का उन्होंने समय गंवाया है, अब छः महीने और बचे हैं बच्चों। आप जो है किसी बीटेक में, मतलब यूपी कैटेट के थ्रू बीटेक, फिशरीज, ठीक है, इन सब में एडमिशन आप ना लें, या बायोटेक, इनमें एडमिशन आप लीजिए ही ना। छः सात महीने की बात है, आकर के अच्छे से लग करके पढ़ लीजिए, आपका चयन निश्चित हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों VIKAS VERMA जो है कुल मिलाकर के एक अच्छे स्टूडेंट रहे हैं संस्थान के, और पूर्णतया समर्पित रहे हैं। और अगर इन्होंने Tiwari SIR पर विश्वास किया है, Tiwari Agriculture Academy पर विश्वास किया है, तो हमने एडमिशन करके भी दिखाया है, इतनी ज़्यादा रैंक होने के बावजूद भी। तो जिन बच्चों की रैंक जो है ज़्यादा आ गई है, अगर नहीं मिल पाया है, काउंसलिंग वो नहीं कर पा रहे हैं, तो प्रॉपर गाइडेंस हमसे लेते रहें। और वैसे भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम आप सभी लोगों को बहुत अच्छे तरीके से गाइड भी कर रहे हैं, ठीक है। आप सभी लोगों का चयन हो जाए, जिनका जो है सिलेक्शन कहीं भी, भी किसी भी विश्वविद्यालय में हो, वो जरूर आएँ हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से लाइव इंटरव्यू दें, जिससे उनके ज़िले के, उनके गांव के, उनके शहर के, ठीक है, उनके स्कूल के जितने भी उनके जूनियर्स हैं, उनसे मोटिवेट होकर के Tiwari Agriculture Academy में आएँ और वो 2021 में सफलता का परचम लहराएं, ठीक है। लास्ट में VIKAS VERMA जो कहना चाहते हैं वो कह सकते हैं।
मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जैसे आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने किसी बुक को लेकर के मतलब कोई बुक लिया होगा बाहर से फिर उससे तैयारी की है, तो ऐसा कुछ नहीं है। देखो मेरा एक मतलब शेड्यूल था, एक मतलब मैंने फिजिक्स के तो जो सर पढ़ाए वही फिजिक्स कॉपी वाला पूरा, और बाकी केमिस्ट्री तो था मेरा एन सी ई आर टी, क्योंकि एन सी ई आर टी यहाँ चलती है, और मैथ था यूनिवर्सल, यूनिवर्सल था, और एक बुक और थी, उसका तो शायद नाम,
वो सब जो है टीचर जो आएंगे पढ़ाने, वो टीचर आपको बता देंगे क्लास में कि आपको पढ़ना क्या है, कौन सी बुक फॉलो करना है, कौन से हम नोट्स देते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी।
अब बुक से तो केवल हमको मान लो कॉन्सेप्ट मिल जाता था, मतलब बुक से तो केवल हम मतलब जैसे पढ़ लेते थे थ्योरी उरी, बाकी मतलब सर जो मतलब यहाँ पे जो सर पढ़ाते थे, सर खुद अपना पर डे नोट्स प्रॉपर देते रहते हैं, मतलब पर डे की सीट होती है और पर डे का जैसे हर सब्जेक्ट की सीट मिलती है यहाँ पर डे, उतना ही कर लो। बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ मैं यही पढ़ता था, और रीजनिंग जीएस ये भी पढ़ता था। तो मतलब जो यहाँ से मुझे सीट मिली, मैंने करीब मैक्सिमम क्वेश्चन मिलाया, जो मैक्सिमम क्वेश्चन सीटे के हैं। बुक चाहे मतलब सर अब सर पढ़ा रहे हैं, सर को तो इतना इतना नॉलेज है, आपको कैसे बताएं। सर Tiwari SIR खुद ऑलराउंडर हैं, एग्रीकल्चर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लगभग तो पूरा पूरा पता है। हाँ, क्योंकि मैं
दूसरी बात, जो एग्रीकल्चर के विद्यार्थी हैं उनको कानपुर अगर वो आ रहे हैं तो अपनी जूलॉजी की किताब, बॉटनी की किताब, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सारी बुक्स जितनी उनकी एलेवेंथ और ट्वेल्थ की है वो सारी बुक्स लेकर के आएंगे। बच्चों उनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, एक एक लाइन अच्छे से पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। वो सब एक एक लाइन पढ़ाया जाएगा, साथ साथ में एनसीईआरटी भी फॉलो कराएंगे एजी के बच्चों को, क्योंकि आप लोग इस बार देख ही लिए कि जो है सिलेबस इस बार क्या 2018, 19, 20, तीन साल से मैं देख रहा हूं कि कहीं ना कहीं से आउट ऑफ सिलेबस आ जाता है, तो हम लोगों को वो टॉपिक भी पढ़ लेने हैं जहां से पूछ लिया जाता है और आपकी किताब में नहीं लिखा है, तो वो सारी चीज़ें भी आपको पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। तो VIKAS VERMA का कहना यही है कि आप संस्थान आइए, विश्वास करके आइए और आपको अच्छी व्यवस्था यहाँ पर मिलेगी, खाने की, रहने की सारी व्यवस्था करा दिया जाएगा, ठीक है। 20 तारीख से क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, पूर्ण विश्वास के लिए के साथ आइए यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं। रिपीटर जो छात्र हैं डायरेक्ट हमसे कांटेक्ट करें, किस कोचिंग में वो पढ़े हैं जरूर हमें जो है फ़ोन करके बताएंगे और अपनी स्लिप लेकर के आएंगे, ठीक है। उनको फीस में विशेष छूट दी जाएगी, एक तरीके से समझ लो कि बहुत ही नाम मात्र की फीस में उनको पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि उनका समय एक साल बर्बाद हो चुका है। अच्छा, दूसरी बात हम ये और बताना चाहेंगे, बहुत सारे रिजल्ट ऐसे आ गए हैं जो बच्चे अब जो छः महीने हम लॉकडाउन में पढ़ाते रहे ना, ये एक साल में इतना नहीं हो पाता जितना हमने लॉकडाउन में सात सात घंटे पढ़वाया, आठ आठ घंटे लाइव क्लास के माध्यम से पढ़वाया, तो बहुत सारे बच्चों की जो है रैंकें बहुत अच्छी अच्छी आ गई हैं। उतनी अच्छी रैंकें ऑफलाइन में नहीं आ पाई जितनी ऑनलाइन में आ गई। क्यों? क्योंकि ऑफलाइन वाले थोड़ा सा जो है ऑनलाइन कम पढ़े, और जो ऑफलाइन जो ऑनलाइन वाले थे पूर्णतया समर्पित थे Tiwari Agriculture Academy पर। बहुत ढेर सारी रैंकें आ गई हैं, है ना। वो सारी रैंकें एक एक रैंक करके एक एक लाइव इंटरव्यू आप लोगों को दिखाया जाएगा बच्चों। तो आप सभी लोग जुड़े रहिए, इसी तरीके से मोटिवेट होते रहिए। और 20 अक्टूबर से नया बैच स्टार्ट हो रहा। एजी ग्रुप का अलग बैच है, मैथ ग्रुप का अलग है, बायो ग्रुप का अलग है। एस सी एस टी या बीपीएल धारक जो भी बच्चे हैं, जो गरीब छात्र हैं, वो जरूर हमारे यहाँ आए, उनको फीस में विशेष छूट दी जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। रिपीटरों को विशेष छूट दी जाएगी, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप आइए, संस्थान आइए, फोन पे बात करने से कोई फायदा नहीं, संस्थान आइए, आप अपनी बात को रखिएगा, संस्थान जरूर आपको पढ़ाएगा, ठीक है। एग्रीकल्चर के क्षेत्र में क्रांति लानी है तो प्यारे बच्चों आप लोगों का सहयोग जो है जरूर मुझे चाहिए, ठीक है। अगर आपका सहयोग रहा तो वास्तव में कानपुर की जो भी दुकानें हैं ना, जिन्होंने आपके साथ धोखा किया, हजारों की संख्या में पढ़ाया, सरकारी नौकरी कर, कर रहे हैं और यहां पर दुकान चला रहे हैं, समझ गए बात कि नहीं? तो आप समझ रहे होंगे, है ना। तो ऐसी कोचिंग के जो भी रिपीटर छात्र हैं वो जरूर मेरे पास आए, उनको फीस में, फीस में बहुत ही रियायत देंगे, फीस नाम मात्र की लेंगे, अच्छे से उनको पढ़ाया जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो बाकी जो विकास लगभग अपनी पूरी बात कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। कुल मिलाकर के इनको खुशी ये है कि इतनी अच्छा, ये बताओ विकास, तुम्हारी इतनी रैंक आ गई तो तुम क्या सोच पाए थे कि तुम्हारा एडमिशन हो पाएगा B S C A जी में?
हमें तो सर लगा बिल्कुल एडमिशन होगा ही नहीं, लेकिन बस यही है कि मतलब आदमी का भरोसा होता है, हर चीज़ भरोसा हो तो।
तो जब हमने फोन करके बताया कि तुम्हारा हो जाएगा, परेशान ना हो, तो क्या सोचे?
तो सर जब आपने बताया तब मतलब क्योंकि हम पूरा आप पे डिपेंड हैं, आप मतलब जब हम आए कानपुर तभी से मतलब बस आप ही को जानते हैं। तो मतलब ये हुआ कि
ये सभी जानते हैं जो ऑफलाइन कोचिंग किए हैं, जो बच्चे देख रहे हैं, सब जान रहे हैं कि VIKAS VERMA सिर्फ और सिर्फ Tiwari SIR की बात माने हैं और किसी की बात नहीं माने यहाँ पर। और देखो आपके सामने रिजल्ट है कि नहीं? रिजल्ट है
तो सर आप तो सर आपने जब बताया तब हमें जाके खुशी हुई। पहले तो हमें बिल्कुल लग रहा था होगा ही नहीं, फिर जब आपने बताया तब हमें पूरा विश्वास हो गया। तो हमने पापा से बताया, पापा कह रहे हैं चलो ठीक, जब सर कह रहे हैं तो फिर श्योर हो जाएगा। तो हमने मतलब आप तो आप बाकी हमने काउंसलिंग भी कहीं नहीं कराया, बाकी सब तो आप ही ने किया, काउंसलिंग किया आपने पूरा मतलब। और जबकि हमारा, और आप देखिए जब कल हमने एडमिशन ले लिया
इनका BHU में देखिए सिलेक्शन हो गया है, ठीक है, बीएचयू का भी कॉल लेटर आ चुका है, लेकिन अब कोई बात नहीं है, अब तो यहाँ पर एडमिशन हो गया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
BHU में भी आ गया हमारा वो।
अब यहीं पर अच्छे से पढ़ेंगे और अपने भविष्य को बनाएंगे आगे। और आने वाले जो भी विद्यार्थी हैं सभी लोग Tiwari Agriculture Academy आए। अच्छा, जो बच्चे सीएसए में एडमिशन ले रहे हैं, ठीक है, वो सभी लोग आए, उनका लाइव इंटरव्यू VIKAS VERMA की तरह ऐसे ही जो है कराया जाएगा, यूट्यूब चैनल पर जो है डाला जाएगा। तो हम सभी से रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपके दिल में कहीं से है कि Tiwari Agriculture Academy का सहयोग रहा आपके साथ, आपके सिलेक्शन में अगर एक परसेंट भी सहयोग रहा है, तो आप ज़रूर Tiwari Agriculture Academy आइए, हमसे मिलिए, हमारे साथ बातचीत करिए, यही सबसे बड़ी खुशी होगी हमारे लिए, है ना। तो प्यारे बच्चों, बस इसी के साथ अपनी बात को विराम देते हैं, ठीक है बच्चों, मिलते हैं अगले लाइव इंटरव्यू में, ठीक है, दूसरे बच्चे के साथ। धन्यवाद बच्चों।